हेलो एवरीवन, बैंक निफ्टी के अंदर जैसे ही हमें अच्छा प्राइस मिलेगा ना तो 45 क्वांटिटीज हम लोग ऐड करने वाले हैं। ट्रेड का लॉजिक बड़ा ही सिंपल होने वाला है। SL hunting के सेटअप को हम लोग यूज़ करते हैं एंड जैसे ही मार्केट में हमारा सेटअप बनता है ना तब हम लोग मार्केट में ट्रेड बनाने वाले हैं। अब बस वेट यही है कि मार्केट में थोड़ा अच्छा प्राइस मिल जाए हमें, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, अपनी ट्रेड बना लेंगे। इससे पहले ना एक पुट साइड में हम लोगों ने ट्रेड बनाई थी तो उसमें हमारा छोटा सा लॉस हो गया था, तो हो सकता है ये ट्रेड उस लॉस को Recover कर दे। लेकिन देखो सेटअप हमारा बन चुका है, बस थोड़ा सा प्राइस सही मिलने का वेट करें। जैसे ही प्राइस मिलेगा उसके बाद अपना एंट्री बना लेंगे। एंड टेलीग्राम चैनल का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि टेलीग्राम पे आपको ट्रेडिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाती है, जैसे कि लेटेस्ट न्यूज़ हो गई, कोई भी एनालिसिस करने के लिए स्टॉक हो गया, अपनी कोई भी इंडेक्स की पोजीशन हो गई, वो सारी चीज़ें। तो अभी के लिए देखते हैं फोर्टी फाइव क्वान्टिटीज़ ऐड कर लेते हैं हम लोग, क्योंकि प्राइस में हमें अच्छा मिल रहा है एंड मार्केट में भी एक अपसाइड का मोमेंटम हो सकता है। अब देखो लॉजिक मैं यहाँ पे आपको सीधा ही समझा देता हूँ कि कॉल साइड में ना आपको एक साइकोलॉजिकल नंबर दिखेगा मार्केट में, तो जैसे ही मार्केट साइकोलॉजिकल नंबर के आसपास ट्रेड करती है ना तो ज़्यादा चांसेस यही होते हैं मार्केट में कि मार्केट एक बार उस लेवल को टेस्ट करेगी, या फिर जैसे ही मार्केट उस लेवल को टेस्ट करेगी और छोटा सा ब्रेकआउट मिलेगा ना तो उसके अंदर हमारा टारगेट भी हिट हो जाएगा। एंड फिफ्टी पॉइंट का इसके अंदर हम लोग अपना स्टॉप लॉस रखने वाले हैं, तो अपना स्टॉप लॉस सबसे पहले रख देते हैं फिफ्टी पॉइंट का, उसके बाद इस ट्रेड को अच्छे से होल्ड करेंगे। देखते हैं अभी के लिए तो ऑन कॉस्ट ही चल रही है पोजीशन, थोड़ा बहुत लॉस प्रॉफिट ही दिखा रहा है। सबसे पहले स्टॉप लॉस लगाएंगे, थोड़ा वेट करते हैं, उसके बाद देखेंगे जैसे ही कोई अच्छा प्रॉफिट या फिर लॉस होता है मैं आपको इन्फॉर्म करता हूँ। तब तक के लिए वेट कीजिए। ओके, तो आप लोग देख पा रहे होंगे मार्केट में हमारा जो भी प्रॉफिट चल रहा था वो जीरो हो चुका है एंड अभी ऑन कॉस्ट हम लोग ट्रेड कर रहे हैं, यानी कि थोड़ा बहुत प्रॉफिट थोड़ा बहुत लॉस हो जाता है। तो ऐसे में ना मार्केट में देखो थोड़ा साइकोलॉजिकल नंबर एक तो पास है, तो मार्केट थोड़ा बिहेवियर अपना चेंज करेगी, क्योंकि जैसे ही मार्केट साइकोलॉजिकल नंबर का ब्रेकआउट करने वाली होती है ना तो उसके बाद क्या होता है मार्केट में बायर्स ज़्यादा आते हैं। तो बायर्स ना आए मार्केट में, जो कि रैंडम बायर्स होते हैं, मार्केट उनको इनवाइट नहीं करना चाहती, क्योंकि देखो जैसे ही अगर कोई रैंडम बाइंग का मोमेंटम होता है ना तो हर कोई बंदा मार्केट में उस मोमेंटम को देख के बाय करने लग जाता है। तो ऐसा मार्केट ना करके मार्केट क्या होगा, थोड़ा सस्टेन करेगा, एक छोटा सा हो सकता है हमें थोड़ा बहुत लॉस भी देखने को मिल जाए, क्योंकि मार्केट एक छोटी सी रेड कैंडल बना सकती है ताकि थोड़े सेलर को मार्केट एक्टिवेट करे। एंड जैसे ही मार्केट के अंदर सेलर्स एक्टिवेट होंगे ना तो उसके बाद मार्केट में क्या मिलेगा, जो सेलर के एसएल है वो ऊपर की साइड मिलेंगे एंड अपना साइकोलॉजिकल नंबर भी ऊपर की साइड है, तो दोनों का एक साथ मार्केट क्या कर देगा, ब्रेकआउट कर देगा, जिससे कि हमारा टारगेट हो जाएगा। एंड जो सेलर आई है ना साइकोलॉजिकल नंबर के रेजिस्टेंस को देख के उनका क्या हो जाएगा, मार्केट में लॉस हो जाएगा। एंड एस एल हम लोग फिफ्टी पॉइंट का रखने वाले हैं इसके अंदर, जो कि चार सौ चौबीस रुपये का बनता है, तो हमने स्टॉप लॉस भी लगा दिए। अब अच्छे से थोड़ा बहुत प्रॉफिट तो इंक्रीज हुआ है, होल्ड करते हैं ट्रेड को, देखते हैं, मैं इन्फॉर्म करता हूँ आपको।
ओके, तो मार्केट में जो थोड़ा बहुत प्रॉफिट चल रहा था ना, वही मार्केट में थोड़ा बहुत प्रॉफिट ही चल रहा है। एंड जो हमारा पीछे लॉस हुआ था वो भी थोड़ा बहुत Recover हो चुका है। तो ज़्यादा वेट नहीं करेंगे, मार्केट अपना एक अच्छा सा मोमेंटम करने के लिए रेडी तो हो रहा है, बस जल्दी से उस लेवल का ब्रेकआउट हो एंड ब्रेकआउट होने के बाद हमारा टारगेट हिट हो जाएगा। एंड जैसे ही हमारा टारगेट हिट होगा ना, तो जो भी यहाँ पे साइकोलॉजिकल नंबर के रेजिस्टेंस को देख के मार्केट में सेलर आए थे ना, तो उनका क्या होगा, एसएल हिट होगा एंड उसी कारण हमारा टारगेट भी हिट हो जाएगा। तो जस्ट थोड़े ही दूर अपने टारगेट से वेट करते हैं अभी के लिए, इन्फॉर्म करता हूँ मैं जैसे ही टारगेट हमारा हिट होता है। ओके, तो हम अपने आज टारगेट को अचीव कर चुके हैं एंड अभी के लिए अपनी पोजीशन से एग्जिट ले लेते हैं। हमारा जो पास्ट लॉस था वो भी Recover हो चुका है।